बच्चो आज हम हिंदी में रिविजन वर्क में प्रश्णों के उत्तर लिखने का अभियास करेंगे ओके सबसे पहले आप अपनी हिंदी की नोट बुक में आज की टेक मैंशन करेंगे 17, 10, 20 फिर क्लास वर्क लिखेंगे इसके बाद हेडिंग लिखेंगे निमने प्रश्णों के उत्तर लिखें जैसा कि बच्चो आप देख रहें मैंने या पर कुछ प्रश्णों और उनके उत्तर लिखें है चलिए अब हम इने बढ़कर अभियास करते हैं सबसे पहला प्रश्ण है पेड़ पर कौन बैठा था? इसका उत्तर है पेड़ पर कववा बैठा था प्रश्ण दो है गेन कहां चाकर चिप गई? उत्तर है गेन जाड़ी में जाकर चिप गई प्रश्न तीन है घर के पीछे कौन सोई थी इसका उत्तर है घर के पीछे बिल्ली सोई थी प्रश्न चार है गिलहरी किसे जूला समझ कर जूलने लगी उत्तर है गिलहरी बंदर की पूंच को जूला समझ कर जूलने लगी पाचवा प्रश्न है हम खाना कहां बनाते हैं बच्चो इसका उत्तर है हम खाना और असोई घर में बनाते हैं तो बच्चो अब आपको भी इसी तरह साफ और सुन्दर राइटिंग में अपनी हिंदी की नोटबुक में प्रश्ण और उनके उत्तर लिखने का अभ्यास करना है और आपको इन्हें याद भी करना है, ओके किर्स, थैंक यू, बाबाई